सो है गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में Mr. Dkay में। एंड आज हम जो शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वह bajaj hindustan sugar limited, sugar sector की कंपनी है। इस शेयर को लेकर काफ़ी बड़ी बड़ी अपडेट हमें जो है अभी देखने को मिले। आप देखोगे क्वार्टर फोर रिजल्ट से पहले हमें जो है एक और धमाका होते हुए नजर आया है और स्टॉक भी आपको जो है अभी काफ़ी बड़ी करेक्शन पर दिखाई दे रहा है। एथेनॉल सेक्टर्स में भी कंपनी वर्क कर रही है, तो ऐसे में फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। इन फ्यूचर में काफ़ी अच्छी स्टॉक में तेज़ी बन सकती है और आज जो तेज़ी बनी है स्टॉक के अंदर साढ़े तीन परसेंट के आसपास, अभी आप देख सकते हो तेरह रुपये दस पैसे के भाव पर स्टॉक आ चुका है। साढ़े बारह के रुपये के आसपास जो स्टॉक हमें कल देखने को मिला, वहाँ से स्टॉक में काफ़ी शानदार तेज़ी बनते नजर आई है। तो इन सब के एक्चुअली में पीछे रीज़न क्या है, कल बहुत बड़ी अपडेट आई थी जिसके चलते स्टॉक में ये तेज़ी बनेगी। आज काफ़ी शानदार तेज़ी बनने के चांसेज है। छः लाख पचास हज़ार हमें जो है अभी एन एस सी और बी एस सी दोनों के अंदर वॉल्यूम लगते नजर आई है सुबह सुबह, काफ़ी अच्छी वॉल्यूम। मार्केट कैपिटलाइजेशन आप देखोगे सोलह सौ तिहत्तर करोड़ का, और वहीं आप देखोगे स्टॉक ने एक साल में तेरह साढ़े तेरह परसेंट की जो है अभी नेगेटिव रिटर्न निकाल कर दिए हैं और अपने बावन वीक हाई से स्टॉक आपको फोर्टी वन परसेंट के बिग फॉल पर दिखाई दे रहा है। तो काफ़ी अच्छा मौका है स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का। तो चलिए भाई देखते हैं आखिरकार क्या अपडेट्स आई है और उसके साथ साथ हम इसके लेवल्स भी देखेंगे क्या कुछ इसके लेवल्स बन रहे हैं। तो चलिए पहले अपडेट देखते हैं भाई क्या बड़ी अपडेट आई है, आठ सौ करोड़ का क्या धमाका हुआ है, चलो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे C N B C T V eighteen की ऑफिशियल वेबसाइट पर हमें ये अपडेट आते नजर आई है। Bajaj Hindustan sugar acquire stake in two companies worth rate eight hundred crore. जी हाँ, आठ सौ करोड़ का इन्होंने जो अभी दो कंपनी के अंदर स्टेक एक्वायर किया है। कौन सी कौन सी कंपनी और उसका क्या बेनिफिट हमें जो है स्टॉक के ऊपर बनते नजर आने वाला है। तो यहाँ पर आप देखो the company acquired a ninety eight point zero one percent stake in Fenil sugar private limited. तो यहाँ पर आप देखोगे भी फेनिल शुगर लिमिटेड के अंदर नाइन्टी एट परसेंट का स्टेक एक्वायर किया है, जिसका रेट जो आप देखोगे थ्री हंड्रेड फिफ्टी करोड़ है। जी हाँ, थ्री हंड्रेड फिफ्टी करोड़ में नाइन्टी एट परसेंट स्टेक एक्वायर किया है। और जो दूसरी कंपनी है उसके अंदर आप देखोगे five point zero four percent stake acquire किया है और कंपनी का नेम आप देख सकते हो भी Bajaj power ventures private limited. जी हाँ, V P C, V P V P L. तो इस कंपनी के अंदर चार सौ पैंतालीस करोड़ का एक्वायर किया है स्टेक। तो दोनों का जो कुल राशि बन रही है वो है आठ सौ करोड़ की। तो कंपनी ने आठ सौ करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, या फिर आप बोल सकते हो अभी आठ सौ करोड़ का जो है अभी स्टेक एक्वायर कर लिया, कंपनी के अंदर हिस्सा खरीद लिया है। तो ये वो बड़ी अपडेट है जिसके चलते स्टॉक में तेजी बन रही है। अभी आप देखोगे चार बजकर सत्तावन मिनट पर ये अपडेट आते नजर आई थी कल के दिन, और इसका इम्पैक्ट हमें आज स्टॉक के ऊपर देखने को मिलने वाला है।
तो काफ़ी अच्छी अपडेट आई है। तो यहाँ से स्टॉक में तेज़ी के चांसेस है, स्टॉक के अंदर काफ़ी शानदार तेज़ी बनने के चांसेस है। एज ए लॉन्ग टाइम के लिए स्टॉक को होल्ड करके चलना गलत साबित नहीं होगा, काफ़ी शानदार रिटर्न स्टॉक आपको निकाल कर देने वाला है। तो चलिए अब इसके लेवल भी देख लेते हैं, चार्ट्स के ऊपर क्या लेवल्स निकल रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक के अंदर काफ़ी शानदार तेज़ी आने के चांसेस हैं। यहाँ पर आप लोगों को जो लेवल्स देखने को मिलेंगे, इस करंट लेवल के ऊपर आप देखोगे, अगर आप लोग बाइंग करना चाहते हो तो बाय कर सकते हो स्टॉक को। बारह पिचानवे के भाव पर स्टॉक है अभी हाल फिलहाल। नीचे में सपोर्ट की बात करें तो आपको बारह रुपये पैंतालीस पैसे का सपोर्ट लेना है, ठीक है। ऊपर में रेजिस्टेंस आप देखोगे तेरह पच्चीस का इसका बना है, तो ये इसका रेजिस्टेंस रहेगा। नीचे में सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग करंट प्राइस पर शॉर्ट टर्म या इंट्राडे के लिए बाय करना चाहते हो तो नीचे में आपको बारह पैंतालीस का एसएल लेना है। अगर स्टॉक बारह पैंतालीस के नीचे जाए तो हम लोग इसको सेल करेंगे, स्टॉक को नहीं रखना है, चाहे हमें दो परसेंट का प्रॉफिट हो, चाहे तीन परसेंट का, पाँच परसेंट का या फिर चार पाँच परसेंट का लॉस हो, हम बारह रुपये पैंतालीस पैसे के नीचे में स्टॉक को नहीं रखेंगे। अगर बारह पैंतालीस के ऊपर में स्टॉक रहता है तो बाइंग में बैठिए। और नीचे में ये सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रेजिस्टेंस की बात करें तो तेरह पच्चीस, अगर तेरह पच्चीस को स्टॉक ब्रेक करता है तो उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट टारगेट इसका रहेगा वो यहाँ पर आप देखोगे चौदह रुपये बीस पैसे का, जो ये कल के दिन अचीव करने वाला है। तो ये इसके लेवल्स रहेंगे, इन लेवलों के ऊपर फोकस कीजिए। नीचे में सपोर्ट बारह पैंतालीस का और काफ़ी अच्छी रेंज में स्टॉक आपको हाल फिलहाल देखने को मिल रहा है। काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ें निकल कर आ रही है, तो यहाँ से स्टॉक में तेज़ी के चांसेस हैं। तो इन लेवलों के ऊपर आप लोग जो ना भी फोकस करके इंट्राडे या फिर जो है स्विंग ट्रेड कर सकते हो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.